Hello friends, welcome to Anu free classes YouTube channel. दोस्तों, एक कक्षा 10 का सामाजिक विज्ञान का माडल पेपर कह सकते हैं या फिर अति लघु उत्तरीय और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर कह सकते हैं जो परीक्षाओं में पूछे जाने की आवश्यकता है। मैंने कुछ चुनिंदा प्रश्नों को लिया हुआ है जो पूछे गए हैं परीक्षाओं में और पूछे जाने की संभावना भी है। चलिए पहला प्रश्न हम बात करते हैं, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से वापस कब लौटे? तो 1915 ईस्वी में लौटे थे, ठीक है। अगला प्रश्न है, 13 अप्रैल 1919 किस घटना से संबंधित है? तो यह जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित है। तीसरा प्रश्न, महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब आरंभ किया था? तो 1920 ईस्वी में आरंभ किया था, ठीक है। चौथा प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया? तो 1930 ईस्वी में चलाया गया, ठीक है। और कहाँ से? यह साबरमती से दांडी यात्रा करके नमक कानून को तोड़कर, ठीक है, यह सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया गया। प्रश्न पांचवा है, भारत के लिए डोम, डोमिनियन स्टेट का ऐलान किसके द्वारा किया गया? तो लॉर्ड इरविन द्वारा किया गया, ठीक है, लॉर्ड इरविन द्वारा किया गया। अगला प्रश्न है छठा, करो या मरो का नारा किसका था? तो महात्मा गांधी का था। किसका था? महात्मा गांधी का था, ठीक है। सातवां प्रश्न है, भारत आने के बाद गांधी जी द्वारा चलाया गया पहला आंदोलन कौन सा था? तो चंपारण सत्याग्रह आंदोलन 1916 ईस्वी में चलाया गया था। अगर प्रश्न पूछा जाता है कि चंपारण सत्याग्रह आंदोलन कब चलाया गया, तो 1916 ईस्वी में चलाया गया, ठीक है। वंदे मातरम गीत के द्वारा किसके द्वारा लिखा गया है? तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा या फिर बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा, ठीक है, लिखा गया था। नौवां प्रश्न है, स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसे हम लेकर रहेंगे, यह नारा किसने दिया था? तो लोकमान्य तिलक यानी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने दिया था। दसवां प्रश्न है, असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? तो खिलाफत आंदोलन था, ठीक है। ग्यारहवां प्रश्न है, खिलाफत आंदोलन की शुरुआत कब और किसने की थी? तो खिलाफत आंदोलन की शुरुआत मोहम्मद अली तथा शौकत अली ने 1919 ईस्वी में की थी और स्थान कहाँ है? तो मुंबई, ठीक है। अगला प्रश्न है बारहवां, जमीन को उपजाऊ बनाकर गेहूं व कपास की खेती हेतु कैनाल कॉलोनी कहाँ बसाई गई? तो पंजाब में बसाई गई। कहाँ पे बसाई गई है? पंजाब में बसाई गई है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसमें पूछ रहा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, तो न्यूयॉर्क में स्थित है, ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न है चौदहवां, पर्वतों पर मृदा अपरदन का साधन क्या है? तो हिमनद है। क्या है? हिमनद है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। चलिए हम बात करते हैं अगला प्रश्न पंद्रहवां है, रियो डी जेनेरो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन किस वर्ष हुआ था? तो मैं आपको बता दूं वर्ष उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न में हम बात करते हैं, अमेरिका की खोज किसने की थी? अमेरिका की खोज किसने की थी? तो स्पेन निवासी कोलंबस ने की थी। अगर पूछा जाए अमेरिका की खोज किसने की थी तो कोलंबस ने की थी। और पूछा जाए कोलंबस कहाँ का निवासी था तो स्पेन का निवासी था, ठीक है।
अगला प्रश्न है सत्रहवां, भारत में सर्वप्रथम कौन सा यूरोपीय व्यापारी आया था? तो पुर्तगाल निवासी वास्को डिगामा आया था। अगर बात करें भारत की खोज किसने की थी तो वास्को डिगामा ने खोज की थी, ठीक है। वास्को डिगामा कहाँ का निवासी था? तो पुर्तगाल का निवासी था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम बात करते हैं, अठारहवां प्रश्न है झरिया। इसमें कह रहा है कि झरिया किसके लिए प्रसिद्ध है? तो झरिया कोयला के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। उन्नीसवां प्रश्न है, भारत में पवन ऊर्जा का विशाल केंद्र कहाँ स्थित है? तो तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। नगर नागरकोइल से मदुरई तक, ठीक है, फैला हुआ है ये, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है बीसवां प्रश्न, ठीक है। इसमें कह रहा है कि अंकलेश्वर किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो अंकलेश्वर जो है वो पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। भारत में मुंबई हाई, गुजरात और असम प्रमुख पेट्रोल उत्पादक हैं, ठीक है। अगर पूछा जाए मुंबई हाई किस लिए प्रसिद्ध है तो तेल शोधक कारखानों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम बात करते हैं। अगला प्रश्न हमारा बाईसवां, ठीक है। इसमें कह रहा है कि कोडरमा कहाँ स्थित है? यह झारखंड में स्थित है और अभ्रक का अग्रणी उत्पादक है। अगर बात करें कि अभ्रक का अग्रणी उत्पादक कौन है तो कोडरमा है, ठीक है। यह कहाँ पे स्थित है? झारखंड में। तेईसवां प्रश्न हम बात करते हैं, सबसे अच्छे और सबसे खराब कोयले का नाम बताइए। तो सबसे अच्छा कोयला जो होता है वो एंथ्रासाइट कोयला होता है और सबसे खराब कोयला जो होता है वो पीट कोयला होता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न में हम बात करते हैं। अगला प्रश्न हमारा है चौबीसवां। इसमें कह रहा है कि भारत में पहली रेलगाड़ी की शुरुआत कब और कहाँ से कहाँ तक की गई थी? तो अगर भारत देश की बात करें तो पहली रेलगाड़ी अट्ठारह सौ तिरपन ईस्वी में मुंबई और थाने के मध्य चलाई गई थी और दूरी पूछा जाए तो चौंतीस किलोमीटर की दूरी तय की थी, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे हम बात करते हैं। प्रश्न नंबर हमारा है पच्चीसवां, भारत में आयात होने वाली वस्तुओं के नाम लिखिए। तो पेट्रोल, मोती व बहुमूल्य रत्न, अकार्बनिक रसायन, कोयला, मशीनरी, उर्वरक, वनस्पति तेल, छपाई मशीनें आदि प्रमुख हैं। ये सब भारत में आयात होती हैं। आयात मतलब भारत में आने वाली, ठीक है, और निर्यात मतलब भारत से जाने वाली, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे हम बात करते हैं, भारत द्वारा निर्यात की जाने वाली वस्तुओं के नाम, ठीक है। तो जूट है, चाय, मैंगनीज, लोहा, तंबाकू, रत्न व जवाहर, रसायन व संबंधित उत्पाद, सॉफ्टवेयर आदि प्रमुख हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे हम बात करते हैं। प्रश्न नंबर हमारा सत्ताईसवां है, ठीक है। भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया था, ठीक है। और भारत में बात करें कि सबसे सस्ता साधन कौन सा है तो सड़क परिवहन है, ठीक है। कौन सा है? सड़क परिवहन, ठीक है।
चलिए हम अट्ठाईसवें प्रश्न में बात करते हैं, देश की अखंडता तथा एकता के लिए क्या आवश्यक है? तो सत्ता की साझेदारी आवश्यक है, ठीक है। मैंने टॉपिक वाइज यहाँ से सभी प्रश्न लिए हुए हैं, सभी पार्ट से मैंने यहाँ पे प्रश्न लिया हुआ है, ठीक है। उनतीसवां प्रश्न है, वैध सरकार से आप क्या समझते हैं? तो वह सरकार जो जनता द्वारा चुनी जाती है उसे हम वैध सरकार कर, ठीक है, कहते हैं, ठीक है। और अगर ये मॉडल पेपर समाज विज्ञान का पहला है, दूसरा में हम जो बचा हुआ है उसको हम ले लेंगे, ठीक है। अगर कोई प्रश्न है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। Thanks for watching.